कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, किसी को भी हमारे साथ जुड़ना हो तो वो क्लिक लिंक के ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। यहाँ पर जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ वही एनालिसिस सिखा भी रहा हूँ, उसका डेमो लेक्चर का वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होगा आपको। सो, TCS में वन वे जिस तरह से मूव हमें देखने को मिला था, TCS भी आपको काफ़ी लोअर लेवल पर सजेशन दिया गया था और वहाँ से स्टॉक्स देखो तो ऑलमोस्ट 51% का रिटर्न हमें देखने को मिला है। अभी जिस तरह से हायर लेवल से ये थोड़ा टाइम पास होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पर मैं देखता हूँ तो three hundred seven, three thousand seven hundred के नीचे ये स्टॉक्स गया नहीं है, थ्री, थ्री थाउजेंड एंड सेवन हंड्रेड के नीचे ये स्टॉक्स गया नहीं है। सो, अभी जिस तरह का चार्ट का स्ट्रक्चर यहाँ पर दिखाई दे रहा है, मेरे हिसाब से अगर आपको लॉन्ग पोजीशन बनाना है तो थोड़ा महंगा लीजिए। आ, 3900 के ऊपर का क्लोजिंग हमें देखने को मिलता है, उसके बाद ही इसके अंदर फ्रेश लॉन्ग पोजीशन बनाइए, अदरवाइज प्लीज़ आप अभी थोड़ा अवॉइड कीजिए। यहाँ पर थोड़ा और भी थोड़ा टाइम पास हो सकता है और लोअर लेवल भी पॉसिबल है 3700। सो इन शॉर्ट मैं आपको ऐसा बताना चाहता हूँ कि 3900 से लेके 3700 नो ट्रेडिंग रेंज है। 3900 के ऊपर सस्टेनेबल क्लोजिंग देता है, उसके बाद किसी को भी लॉन्ग पोजीशन करना हो तो ज़रूर लॉन्ग कर सकते हो। और 3700 के अगर नीचे सस्टेन करना चालू किया तो स्टॉक के अंदर 3450 तक के लेवल, लोअर लेवल पॉसिबल है। सो उस हिसाब से आपको फिर काम करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन फ्रेश लॉन्ग पोजीशन बनानी है तो 100 रुपया महंगे, महंगा लीजिए स्टॉक, लेकिन कंफर्मेशन के ऊपर लीजिए। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। गाइस, अगर मेरा एडवाइस आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आपका भी कोई क्वेरी है तो लाइव सेशन में आके आप ज़रूर मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो। और सीखिए, सीखने के बाद काम कीजिए। डेम मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए। Good bye friends, take care, bye bye.